दोस्तों, आज के इस video में हम सीखेंगे कि अपने मोबाइल फ़ोन के ज़रिए कैसे आप रेलवे टेक्नीशियन का फॉर्म फिल कर सकते हैं, जिसकी स्टेप बाय स्टेप सभी जानकारी आपको मोबाइल फ़ोन से हम बताने जा रहे हैं, जिससे आपको कहीं भी इस फॉर्म को फिल करने में मिस्टेक या समस्या नहीं होगी। अंत तक जुड़े रहिएगा। पूरी जानकारी अगर आपको समझना है तो video अगर आपको पसंद आए तो इसे लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। इस प्रकार के लगातार अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, आने वाली सारी अपडेट की जानकारी आपको मिलती रहेगी। फिलहाल अपने स्क्रीन पर चलते हैं, डिटेल जानकारी बताते हैं कि कैसे आपको टेक्नीशियन भर्ती का फॉर्म आपको मोबाइल से फिल करना है।
Railway Technician भर्ती का फॉर्म मोबाइल से भरने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में गूगल ओपन करना है। गूगल में टाइप करना है Online Update STM। ये first website online update S T M dot in का मिलेगा, इससे ओपन करेंगे। नीचे आएंगे, यहाँ पर देखेंगे लेटेस्ट जॉब वाले सेक्शन में ही आपको मिलेगा रेलवे टेक्नीशियन वैकेंसी 2024, जिस पर आपको क्लिक करना है। वैकेंसी से जुड़ी तमाम जानकारी आपको यहाँ पर बताई गई है, आप एक बार पूरी जानकारी जरूर पढ़ें। इसका जो फॉर्म फिलअप की प्रक्रिया है 9 मार्च से स्टार्ट किए गए हैं, 8 अप्रैल तक आप इसका फॉर्म फिल कर सकते हैं। क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसमें अगर आप 10वीं पास है और 10वीं के साथ अगर आईटीआई किए हैं तो आप फॉर्म को भर सकते हैं। दूसरा, वैसे कैंडिडेट जो 12वीं पास है, फिजिक्स मैथ उन्होंने 12वीं में पढ़ा है फिर भी वो फॉर्म को भर सकता है। या वैसे कैंडिडेट हो सकते हैं जो बीएससी किए हुए हैं अलग अलग सब्जेक्ट में, नोटिफिकेशन में देख लेंगे, जैसे फिजिक्स है, इलेक्ट्रिक है, बहुत सारे हैं, तो उसमें अगर आपने किया तो फॉर्म को फिल कर सकते हैं। अगर कोई कैंडिडेट 10वीं के बाद अप्रेंटिसशिप किया वो भी फॉर्म को भर सकते हैं। तो सारी जानकारी के लिए एक बार नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लेंगे तो सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। नीचे आने के बाद ऑनलाइन अप्लाई करना है तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है ऑनलाइन अप्लाई का, जिसके सामने आपको क्लिक करना है। अब जैसे ही क्लिक करते हैं आपको इस Website पर रिडायरेक्ट करेगा। देखिए मोबाइल से भरते तो पहला काम क्या करेंगे, यहाँ पर 3 लाइन जो मिलता है इस पर आपको क्लिक कर लेना है और डेस्कटॉप साइट पर आपको क्लिक कर लेना है ताकि आपको फ़ोन से फॉर्म भरने में कोई भी परेशानी नहीं होगी। अब यहाँ पर ऊपर में देखिए एक ऑप्शन आपको मिलता है अप्लाई का, जिसके सामने आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर दो ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है कि जिनके पास अकाउंट है वो डायरेक्ट क्या करेंगे, यहाँ पर ऑलरेडी हैव अकाउंट वाले विकल्प पर क्लिक करके लॉगिन करेंगे, और जिनके पास अकाउंट नहीं है वो नया अकाउंट बना सकते हैं। अब नया अकाउंट किनको बनाना है समझ लीजिए, जिन्होंने अभी तक एएलपी का फॉर्म अगर नहीं भरा है वो कैंडिडेट नया अकाउंट बनाएंगे। अगर आपने एएलपी का फॉर्म भरा है तो आपको अकाउंट बनाने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट आप लॉगिन कर सकते हैं। अब जैसे जिसको अकाउंट बनाना है, जैसे ही आप इस वाले ऑप्शन पर क्रिएट एन अकाउंट पर क्लिक करेंगे, अगर आपने रेलवे का एएलपी वाला फॉर्म नहीं भरा है तभी आप अकाउंट बनाएं, अगर भरा है तो डायरेक्ट लॉगिन कर लीजिएगा।
दोस्तों, यदि आप रेलवे टेक्नीशियन भर्ती की तैयारी करते हैं और इसके लिए आप बेस्ट बुक खोज रहे हैं तो आपके लिए चक्षु प्रकाशन लेकर आया है टेक्नीशियन ग्रेड 3 भर्ती परीक्षा 2024 के लिए काफ़ी शानदार बुक। इस बुक में आपको 2500 से भी अधिक बहुविकल्पीय प्रश्न व्याख्यात्मक हल सहित मिलते हैं। दो सॉल्व्ड पेपर आपको व्याख्यात्मक हल सहित मिलते हैं। और ये पुस्तक जो है न्यूनतम पाठ्यक्रम पर आधारित है, जिसमें आपको सभी जो विषयों का ये कंप्लीट आपकी स्टडी गाइड होने वाले हैं। इससे आप अपनी तैयारी को बेहतर कर सकते हैं। इसके अलावा चक्षु प्रकाशन का जो है टेक्नीशियन का रेलवे रीजनिंग का चैप्टर वाइज सॉल्व पेपर मिलेंगे, मैथ का भी आपको सॉल्व पेपर आपको मिल जाएंगे चैप्टर वाइज, और सामान्य अध्ययन का भी चैप्टर वाइज आपको सॉल्व पेपर मिलेंगे। इससे भी आप ऑर्डर कर सकते हैं या आप अपने नज़दीकी किसी भी दुकान से इसे मंगवा सकते हैं और अपनी तैयारी को बेहतर कर सकते हैं। मैंने इन तमाम पुस्तक का जो लिंक है आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से आप इसे मंगवा सकते हैं और अपनी तैयारी को मजबूत कर सकते हैं।
अब यहाँ पर पूछा जाता है कि आप अपना कंट्री बताएं, तो यहाँ पर इंडिया चयन करेंगे। पर्सनल डिटेल है जिसमें सबसे पहले आपको अपना पूरा नाम डालना है और उसी डिटेल को दोबारा डालना होगा रीटाइप में, यानी आपको पुनः दोबारा अपना जो पूरा नाम है वो बताना होगा। यदि आपने कभी भी अपना नाम चेंज किया तो एस करें, अन्यथा नो वाले विकल्प पर क्लिक करें। डेट ऑफ बर्थ आपका जो भी होगा, कैलेंडर मिलता है, जो भी साल होगा बताएंगे, जो भी महीना है, जो भी डेट है, इस प्रकार चयन करेंगे। आपको जेंडर बताना है, मेल है या फीमेल है, पिताजी का नाम बताना है, माताजी का नाम बताना है और जो डिटेल बताएंगे उसे दो बार आपको बताने होंगे। आपका जो भी आधार नंबर होगा यहाँ पर आधार नंबर फिल करेंगे। एक ऑप्शन यहाँ पर मिलता है वेरीफाई यूजिंग आधार, जिस पर क्लिक करेंगे डिटेल आपका वेरीफाई होगा। ईमेल आईडी डालना है, मोबाइल नंबर डालना है और इन दोनों पर ओटीपी आएगा। जब इस डिटेल को डालेंगे तो एक ऑप्शन मिलेगा generate email OTP, generate mobile OTP, जिस पर क्लिक करेंगे ओटीपी आएगा, ओटीपी को डालेंगे, मोबाइल ईमेल दोनों आपका वेरीफाई हो जाएगा। अब यहाँ पर एक पासवर्ड बनाना होगा। इसमें ध्यान ये रखना है कि पासवर्ड जब भी बन, बना तो ए बी सी डी का कोई भी बड़ा अक्षर, कोई भी छोटा अक्षर, कोई भी अंक, कोई भी सिंबल जैसे एट the rate हो गया, हच हो गया, ये सब जरूर लगा। जो स्ट्रॉन्ग पासवर्ड होता है उससे दोबारा से डालें। इस कैप्चा कोड को डालना है और नीचे में एक ऑप्शन मिलता है क्रिएट एन अकाउंट का, इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। अकाउंट बन जाने के बाद आपको लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने के लिए आपको इस वेबसाइट पर रिडायरेक्ट करेगा। यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी डालेंगे, जो पासवर्ड आपको रिसीव हुए हैं उससे डालना है या भी आपने जो बनाया होगा वो डालेंगे। इस कैप्चा कोड को डालेंगे, लॉगिन वाले विकल्प पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप लॉगिन वाले विकल्प पर क्लिक करते हैं, यहाँ पर देखेंगे आपके सामने दो डिटेल आता है। जैसे आप जानते होंगे ये जो बहाली है दो अलग-अलग प्रकार के पदों पर है। पहला है टेक्नीशियन ग्रेड वन सिग्नल का, इसमें जो आपकी क्वालिफिकेशन है वो बीएससी मांगी गई है, जो कि अलग-अलग सब्जेक्ट में है। और दूसरा क्वालिफिकेशन वाले जो पोस्ट है टेक्नीशियन ग्रेड थ्री की, जिसमें दसवीं के साथ जो आईटीआई वाले कैंडिडेट है वो फॉर्म भर सकता है, दसवीं के साथ अप्रेंटिसशिप जो की है वो भर सकता है, या जो ट्वेल्थ पास किया है फिजिक्स मैथ के साथ वो कैंडिडेट इस वाले से फॉर्म भर सकता है टेक्नीशियन ग्रेड थ्री से। तो आपको देखना है कि आपको किस प्रकार के क्वालिफिकेशन है, किसके तहत फॉर्म को फिल करना है। जैसे आप यहाँ पर बताएंगे, जैसे मान लीजिए हम दसवीं पास है, आईटीआई किए हैं, तो यहाँ पर सबसे पहले आपको बताना कि किस जोन से आपको अप्लाई करना है। यहाँ पर आपको जोन चयन करना है और उसके बाद नीचे में इस चेकबॉक्स पर टिक करना है। एक ऑप्शन नेक्स्ट का मिलेगा जिस पर क्लिक करना है। अब इसमें इनके द्वारा बताया जाता है कि इसमें जो भी डेटा है वो प्रीवियस फॉर्म जो आपने फिल किया है उससे ये ऑटोमेटिक उठा लेता है। आप सिंपली क्या करेंगे, यहाँ से क्लोज वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। इसमें आपकी लगभग बहुत सारी जानकारी पहले से ही फिलअप रहेगा। यहाँ पर आपसे पूछा गया कि आपकी शादी हो चुकी है तो मैरिड अन्यथा अनमैरिड वाले विकल्प पर क्लिक करें। रिलीजन आपको बतानी है। फिर यहाँ पर आपको बताना है कि जो एग्ज़ाम होगा उसमें कौन सा लैंग्वेज आप रखना चाहते हो वो आप यहाँ से चयन कर सकते हैं। कई सारे लैंग्वेज का आपको ऑप्शन मिलते हैं। यहाँ पर आपके शरीर में कोई निशान है कटा का, जला का, वो आपको बताना है। दो निशान परमानेंट निशान बताना है तो बताया, नहीं है तो नो मार्क भी आप बता सकते हैं। इसके बाद नीचे देखेंगे आपका जो भी कम्युनिटी डिटेल होगा वो पूछी जाती है, जिसमें सबसे पहले आपकी जो कैटेगरी होगी कैटेगरी बताएंगे। जैसे अगर ओबीसी वाले होंगे तो ओबीसी चुनेंगे, तो यहाँ पर पूछा गया है कि आप ओबीसी एनसीएल के तहत आते हैं तो यहाँ पर आपको एस करना है, नहीं आते तो नो करेंगे। उसके बाद अपना जो भी एनसीएल सर्टिफिकेट नंबर है उसे आपको डालना है और जो सर्टिफिकेट है वो कहाँ से इशू हुआ है वो बताएंगे। साथ ही साथ किस स्टेट से इशू हुआ है, इशू डेट क्या है वो बताएंगे। इसी अनुसार कोई मान लीजिए एससी वाले कैंडिडेट है तो यहाँ पर आपको बताना होगा, जैसे एससी वालों को उसका जो कास्ट सर्टिफिकेट है वो बताएंगे, कहाँ से इशू हुआ है वो बताएंगे, कब इशू हुआ है उसकी जानकारी देनी है और सर्टिफिकेट नंबर देनी है। और यहाँ पर जो आपको फ्री ट्रेन पास दिए जाते हैं एग्जाम के लिए, वो अगर आपको चाहिए तो आप यहाँ पर इसमें में उसकी जानकारी दे सकते हैं। उसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर आपसे पोस्टल एड्रेस पूछी गई है। पोस्टल एड्रेस में देखिए आपकी जो भी एड्रेस होगी वो आप बताएंगे, जैसे स्टेट, डिस्ट्रिक्ट और जो भी एड्रेस जैसे लिखते हैं, जैसे विलेज, पोस्ट, ये सब आप बताएंगे, पिन कोड बताएंगे। और अगर किसी का परमानेंट और करस्पॉन्डेंस दोनों समान है, इस चेक बॉक्स पे नीचे टिक करेगा, दोनों फिल हो जाएगा। और अलग-अलग है तो यहाँ पर अलग-अलग जानकारी को आपको फिल करना है। उसके बाद सेव वाले विकल्प पर क्लिक करना है, फिर नेक्स्ट वाले विकल्प पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपसे कुछ जानकारी पूछी जाती है, जैसे अगर आप एक्स सर्विसमैन है तो एसनो में बताएंगे, दिव्यांग अगर है तो एसनो में आपको बताना है, ईडब्ल्यूएस से अगर आप बिलोंग करते हैं, सर्टिफिकेट होल्डर है तो यहाँ पर आप बता सकते हैं। रेलवे में अगर आप एम्प्लॉय है तो एसनो में बताएंगे। करेंट में अगर आप किसी भी डिपार्टमेंट या ऑर्गेनाइजेशन में वर्क करते हैं तो उसकी जानकारी आप यहाँ पर देंगे। यहाँ पर पूछा गया कि यदि आपने एक्ट अप्रेंटिसशिप किया है तो एस नो में इसकी जानकारी आप दे सकते हैं। अब नीचे आना है, यहाँ पर जो फी आपसे ली जाती है और फी रिफंड भी किए जाते हैं, तो वो रिफंड आप किस अकाउंट में लेना चाहते हो उस अकाउंट होल्डर का नाम बताएंगे, अकाउंट नंबर बताना है, साथ ही साथ उसका आईएफएससी कोड बताकर कंफर्म करेंगे। आपका जो डिटेल है ऑटोमेटिक, जैसे बैंक का नाम, आपका जो भी डिटेल है, बैंक का एड्रेस, वो आ जाएगा। उसके बाद नीचे आपको आना है, एक ऑप्शन यहाँ पर मिलेगा सेव एंड नेक्स्ट का, जिस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपसे क्वालिफिकेशन की डिटेल पूछी जाएगी, जिसमें सबसे पहले मैट्रिक की डिटेल पूछी जाएगी, जैसे मैट्रिक आपने किस बोर्ड से किया, किस स्टेट से किया, किस डिस्ट्रिक्ट से किया है और कब आपने पास किया, पासिंग डेट बताएंगे और रोल नंबर आपका क्या है वो बताएंगे, उसे डालकर सेव करेंगे। उसके बाद यहाँ पर देखेंगे अनुसार मान लीजिए अगर आपने आईटीआई किया है या आपने अप्रेंटिसशिप किया है या बारहवीं किया है, इस प्रकार उसका डिटेल चुनेंगे। जैसे आईटीआई किए तो आईटीआई बताएंगे, आईटीआई आपने किस ट्रेड से किया वो बताएंगे, किस स्टेट से किया है, किस डिस्ट्रिक्ट से किया है, किस इंस्टीट्यूट से किया है, उसकी जानकारी आपको देनी है। और फिर आप कब पास किए उसकी जानकारी आपको यहाँ पर देनी है। इस प्रकार आपको बताना है कि ये जो सर्टिफिकेट है एससीवीटी या एनसीवीटी से इशू हुआ है। उसके बाद सर्टिफिकेट टाइप किस प्रकार है, इस प्रकार ये डिटेल आपको देनी है। उसके बाद इससे भी ऐड करेंगे और उसके बाद एक ऑप्शन नेक्स्ट का मिलेगा जिस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको फ़ोटोग्राफ अपलोड करना है। फ़ोटोग्राफ का गाइडलाइन दिए गए हैं कि फ़ोटोग्राफ आपका 30 से 70 के बी में होगा। आप यहाँ पर व्यू सिंपल फ़ोटो वाले विकल्प पर जब क्लिक करेंगे तो इनके द्वारा बताया भी गया है कि इस प्रकार का अगर आप फ़ोटो लगाते हैं तो ये एक्सेप्टेबल नहीं है। इस प्रकार का फ़ोटो आपको देना होगा, कोई भी चश्मा या कोई भी टोपी ये सब लगाकर फ़ोटो आपको नहीं क्लिक करना है। फिर यहाँ पर सिग्नेचर का गाइडलाइन दिए गए हैं कि सिग्नेचर जो आपका होगा ये आपका करीब जो है 30 से 70 के बी के बीच होगा, इसके बारे में भी बताया है। फोटो सिग्नेचर अपलोड करने के बाद नेक्स्ट वाले विकल्प पर आपको क्लिक करना है। थोड़ा सा वेट करेंगे। अब यहाँ पर आपके सामने पोस्ट खुलकर आ जाता है। जैसे जो क्वालिफिकेशन आपने दिया होगा उस क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग जो भी पोस्ट आप एलिजिबल होंगे वो देखने को मिलेगा। आप यहाँ से प्रेफरेंस के तौर पर दोनों को चुन सकते हैं। यहाँ पर आपका ये आ जाएगा। अगर आप चाहते नहीं एक ही डालना है तो आप एक ही को चुन सकते हैं। आप आपके ऊपर डिपेंड करता है। आप जितने पोस्ट के लिए एलिजिबल होंगे सबका यहाँ पर आपका लिस्ट खुल जाता है। अब आपको डिक्लेयर करना है, सभी चेक बॉक्स पर आपको टिक करना है, यहाँ पैलेस लिखना है जहाँ से फॉर्म भरते हैं। उसके बाद एक ऑप्शन यहाँ पर मिलता है सेव का, जिस पर क्लिक करें, और एक ऑप्शन मिलता है प्रीव्यू एप्लीकेशन का, जिस पर क्लिक करना है। अब इस प्रीव्यू में आपको पूरी जानकारी देखनी है कि जो जानकारी आपने दिया है वो बिल्कुल सही है। कोई भी डिटेल अगर गलत है तो अभी आपको ऑप्शन दिए गए हैं, नीचे देखेंगे एडिट का, आप एडिट कर सकते हैं। डिटेल अगर सही है चेक बॉक्स पर आपको टिक करना है, एक ऑप्शन सबमिट का मिलेगा जिस पर आपको क्लिक करना है। थोड़ा सा वेट करेंगे, आपका जो फॉर्म है इस प्रकार सबमिट होता है। आप सबमिट वाले विकल्प पर क्लिक कर देंगे। अब आपको पेमेंट करना होगा। देखिए आपके कैटेगरी के अकॉर्डिंग जो भी पेमेंट लगेगा वो देखने को मिलेगा। पे नाउ वाले विकल्प पर क्लिक करना है, एग्री कर कर प्रोसीड वाले विकल्प पर आपको क्लिक करना है। जैसे प्रोसीड करेंगे, अब पेमेंट आप कैसे करना चाहते हैं, यहाँ पर debit card, credit card, net banking option है। आप जो भी माध्यम चुनना चाहते हो उस माध्यम से पेमेंट करेंगे। जैसे हमने कार्ड चुना है तो कार्ड की डिटेल, मंथ, ईयर, सीवीवी डालेंगे, कार्ड किनके नाम से वो डालेंगे। नीचे में एक ऑप्शन मिलता है पे नाउ का, जिस पर क्लिक कर कर पेमेंट पूरा करेंगे और इसका प्रिंट निकाल कर अपने पास सुरक्षित रख लेंगे।
दोस्तों अभी आपने देखा, हमने आपको पूरी जानकारी बताया कि इस मोबाइल फ़ोन के जरिए कैसे रेलवे टेक्नीशियन भर्ती का फॉर्म आपको फिल करना है। उम्मीद करता हूं आपको पूरी जानकारी मिली होगी। कहीं भी कोई डाउट कन्फ्यूजन है आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।